हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं डी कोड Indian. तो यहाँ पे भारत सरकार के द्वारा एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया गया है Consumer Protection को लेकर के, और बेसिकली यहाँ पे जो Direct Selling entities हैं उनके लिए नए नियम को नोटिफाई किया गया है और उनको 90 दिनों का समय दिया गया है इन नियमों का अनुपालन करने के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं मनी कंट्रोल का आर्टिकल है ये, centre notifies new rules for direct selling industry. और बेसिकली इसका मुख्य उद्देश्य यही है कि डायरेक्ट सेलिंग कंपनी के नाम पे जो बहुत सारी फेक कंपनी रन कर रही है, जो इनोसेंट लोग को, जो लोग रूरल इलाके में रहते हैं उनको बेवकूफ़ बना करके उनसे पैसे ऐंठते हैं, तो इसको यहाँ पे प्रोहिबिट करने के लिए भारत सरकार के द्वारा इन नियमों को नोटिफाई किया गया है। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि एग्जैक्टली ये Direct Selling industry होती क्या है, किस तरीके से ये काम करती हैं, कैसे इनके नाम पर फेक कंपनी रन होती है और भारत सरकार के द्वारा क्या-क्या नए नियम में कहा गया है। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने डी कोड Indian को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी गवर्नमेंट न्यूज़, पॉलिसीज, स्कीम्स और फाइनेंशियल न्यूज़ के लिए आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी होती क्या है। देखिए बेसिकली अभी क्या होता है, अगर आपको अभी किसी कंपनी का कोई भी सामान चाहिए, मान लेते हैं कि आपको कोई डव का एक साबुन चाहिए, तो आप कहाँ पे जाएंगे? आप बेसिकली दुकान जाएंगे और दुकान से आप डव का साबुन खरीदेंगे। आप यहाँ डायरेक्ट डव कंपनी के पास नहीं जाएंगे। और उस दुकानदार के पास वो साबुन कहाँ से आया होगा? होलसेलर के पास से आया होगा। और होलसेलर के पास वो साबुन कहाँ से आया होगा? मैन्युफैक्चरर के पास से आया होगा। तो इस तरीके से अलग अलग लेयर से होकर के जो है एक पर्टिकुलर कंज्यूमर के पास कोई भी सामान जाता है, ये सब तो आपको पता ही होगा। लेकिन यहाँ पे होता क्या है इसमें कि वो जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है उसका प्राइस थोड़ा सा बढ़ जाता है और इसी चीज़ को यहाँ पे ठीक करने के लिए डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी का उदय हुआ एक तरीके से। जैसा कि आपको इसके नाम से पता चल रहा है डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी, बेसिकली ये कंपनियां कोशिश करती हैं कि इनके द्वारा जो भी सामान का, जो भी सर्विसेज का निर्माण किया जाता है वो डायरेक्ट लोगों तक पहुंचा सके, बीच में कोई रिटेलर, कोई होलसेलर ये सब नहीं हो। बेसिकली इसके अंतर्गत होता क्या है, मैन्युफैक्चरर के तौर पे जो है एक डिस्ट्रीब्यूटर, एक डायरेक्ट सेलर होता है जो कंपनी को यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है, वो आम लोगों के पास जाता है, उसे प्रोडक्ट के बारे में बताता है और अगर लोगों को प्रोडक्ट अच्छा लगता है, कोई भी सर्विस अच्छी लगती है तो वो यहाँ पे खरीदता है। एक तरह से कहें तो इसका जो है अलग-अलग नेटवर्क होता है, एक लोग को पता चलता है, फिर उसे दूसरे लोग को पता चलता है, तो वो फिर जुड़ते हैं इनसे और फिर वो, अ, सामान वगैरह को बेचते हैं। इसे मल्टी लेवल मार्केटिंग भी कहा जाता है। भारत में अगर हम बात करें तो Amway एक बहुत बड़ा नाम है डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी के तौर पे, बहुत सालों से ये काम कर रहा है। तकरीबन साढ़े पाँच लाख इसके सिर्फ डायरेक्ट सेलर हैं, जो एजेंट होते हैं सिर्फ वो हैं भारत के अंतर्गत काम कर रहे हैं। उसके अलावा भी बहुत सारी कंपनी है जैसे कि Oriflame हो गई, Tupperware हो गई, और भी बहुत सारी हैं जो अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रही हैं। World federation of direct selling association यानी कि WFDSA S A के अकॉर्डिंग भारत में जो इसका रिटेल साइज है वो तीन बिलियन डॉलर का है, यानी कि Indian रुपीस में कहें तो बाईस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का। और ये बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है, हर साल जो है इसका ग्रोथ तकरीबन अट्ठाईस प्रतिशत हो रहा है। और कहा जा रहा है कि दो हज़ार पच्चीस तक ये सबसे बड़ा जो है वो मार्केट हो जाएगा इंडिया के अंतर्गत। अभी भी अगर हम ना कि सिर्फ इंडिया में बात करें, पूरे वर्ल्ड में बात करें तो सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने वाला ये मार्केट है। जैसे कि ई कॉमर्स कंपनी है वो भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है, तो उसको कहा जा रहा है कि ये टक्कर दे सकती है। और इंडिया में अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तो सत्तर लाख लोगों को यहाँ पे नौकरियाँ प्रोवाइड करा रहा है डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी, जिसमें से पचास प्रतिशत वुमेन है। लेकिन अब यहाँ पे होता क्या है, बहुत सारी ऐसी भी फेक कंपनी है जो डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी के नाम पे pyramid Scheme को यहाँ पे बेसिकली रन किया जाता है। Pyramid Scheme बेसिकली होता क्या है, इसमें एक पर्टिकुलर व्यक्ति होता है, वो दो लोगों को रिक्रूट करता है और उनको कहता है कि आप और दो लोगों को रिक्रूट कीजिए तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, कमीशन दिया जाएगा। फिर उन दो लोगों को कहा जाता है कि आप और दो लोगों को जोड़िए इस कंपनी के अंदर तो आपको यहाँ पे कमीशन दिया जाएगा। बेसिकली ये एक pyramid के तौर पर जो है बन जाता है, एक नेटवर्क बन जाता है जो pyramid के तौर पे होता है। और इस पूरे स्कीम के अंतर्गत जैसे कि डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी में क्या है, डायरेक्ट सेलर लोग के पास जाता है, उसको प्रोडक्ट के बारे में बताता है, जब लोग को पसंद आता है तो वो लेता है, अगर नहीं पसंद आता है तो वो नहीं लेता है। लेकिन pyramid Scheme के अंतर्गत क्या होता है, प्रोडक्ट या फिर सर्विस पे ज़्यादा जोर नहीं दिया जाता है, उनके बेचने पे ज़्यादा जोर नहीं दिया जाता है। यहाँ पे जोर दिया जाता है कि किस तरीके से और लोगों को इसके अंतर्गत जो है वो इनरोल कराया जा सके। उनको फेक प्रोमिसेस की जाती हैं कि आप हमारे साथ जुड़िए, आपको हम कमीशन देंगे अगर आप और एक लोग को जुड़ाएंगे या फिर अगर आप हमारा जो प्रोडक्ट है उसको आप बिचवाएंगे। अब यहाँ पे बहुत सारे केस में तो क्या होता है, ये जो pyramid है उनके बीच में गुड्स और सर्विस होता ही नहीं है। एक कोई व्यक्ति होता है, वो आता है दूसरे व्यक्ति को बोलता है कि आप पाँच हज़ार रुपये जमा कीजिए और इसके ऊपर हम आपको इंटरेस्ट देंगे, काफ़ी अच्छा खासा इंटरेस्ट देंगे, ये डबल हो जाएगा पैसा अगर आप दो और व्यक्ति को यहाँ पे ऐड करेंगे। और उस दो व्यक्ति को भी यही कहा जाता है कि अगर आप पैसे जमा करेंगे तो आपके पैसे डबल हो जाएंगे अगर आप और दो व्यक्ति को यहाँ पे ऐड करेंगे। तो इस तरीके से ये जो पूरा pyramid Scheme है वो फिर बन जाता है आपका मनु, मनी circulation scheme. और इन सब चीज़ों को ही यहाँ पे प्रोहिबिट करने के लिए भारत सरकार के द्वारा the consumer protection direct selling rules 2021 को यहाँ पे नोटिफाई किया गया है nodal Consumer Affairs Ministry के द्वारा। और ये जितने सारे भी नियम हैं वो डायरेक्ट सेलिंग एंटिटीज़ जो ऑफलाइन काम कर रही है उनके ऊपर भी लागू होगा और जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे काम कर रही है उनके ऊपर भी लागू होगा। नब्बे दिनों का उनको समय दिया जाएगा, नब्बे दिन के अंदर उनको ये सारे नियम जो है वो लागू करने पड़ेंगे। और अगर कोई इस नियम को कंप्लाई नहीं करता है, इन सारे नियम में से किसी को भी जिसको हम लोग अभी बात करने वाले हैं, तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
अब अगर हम बात करें कि कौन-कौन से नियम यहाँ पे नोटिफाई किए गए हैं, तो सबसे पहले तो यहाँ पे डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी को दो चीज़ें करने के लिए प्रोहिबिट किया गया है, स्ट्रिक्टली उनको प्रोहिबिट किया गया है। सबसे पहला चीज़ तो ये है कि कोई भी direct selling entity pyramid scheme को प्रमोट नहीं करेगी, ना ही तो उस एंटिटी के अंतर्गत जितने सारे भी डायरेक्ट सेलर हैं, जो भी एजेंट हैं, उनके द्वारा किया जाना चाहिए। इसके अलावा कोई भी कंपनी जो मनी circulation scheme है उसको भी यहाँ पे प्रमोट नहीं करेगी। Pyramid Scheme को प्रमोट नहीं करने से क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि कंपनी अपने एजेंट को लालच नहीं देगी कि आप अगर दूसरे एम्प्लॉय को ऐड करेंगे तो आपको यहाँ पे कमीशन मिलेगा। बेसिकली इसका साधारण सा मतलब ये है। इसके अलावा कंपनियों को कहा गया है कि उनका एक फिजिकल लोकेशन होगा भारत के अंतर्गत और वो एज अ रजिस्टर्ड ऑफिस जो है वो काम करेगा। कंपनियों को ये डिक्लेरेशन देना पड़ेगा कि वो किसी भी प्रकार के Pyramid Scheme के अंतर्गत इन्वॉल्व नहीं है, ना ही तो वो किसी भी प्रकार के मनी circulation scheme के अंतर्गत इनरोल हैं। इसके अलावा यहाँ पे सभी कंपनियों को कहा गया है कि वो एक नोडल ऑफिसर को रिक्रूट करे और इस नोडल ऑफिसर का ये जिम्मेदारी होगा कि भारत सरकार के द्वारा जो भी नियम बनाए गए हैं और जो भी नियम भविष्य में बनाए जाएंगे उनको वो कंपनी से लागू करवाए। साथ ही में अक्सर आपने सुना होगा कि इन डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी के द्वारा सामान वगैरह तो बेच दिए जाते हैं, जो सर्विस वगैरह होती है वो तो दे दी जाती है, लेकिन बाद में आम लोग पछताते हैं कि कितनी ख़राब क्वालिटी की उन्होंने गुड्स वगैरह ले ली। तो इस चीज़ को यहाँ पे एड्रेस करने के लिए अगर अब किसी भी कस्टमर के द्वारा, किसी भी कंज्यूमर के द्वारा कंप्लेन किया जाएगा गुड्स और सर्विस का, तो उसके लिए पूरी तौर पर जिम्मेदारी होगी उस पर्टिकुलर एंटिटी की और इसके लिए उन्हें एक पूरा मैकेनिज्म तैयार करना पड़ेगा जहाँ पे कंज्यूमर जा करके आसानी से अपने कंप्लेन को फाइल कर सके, ऑफिस के थ्रू, ब्रांचेस के थ्रू, direct sellers के थ्रू या फिर पोस्ट के थ्रू, टेलीफोन के थ्रू, ईमेल के थ्रू, वेबसाइट के थ्रू। कहने का मतलब है कि ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगह पे ये व्यवस्था होनी चाहिए कि लोग अपने कंप्लेन को यहाँ पे फाइल कर सके। साथ ही में यहाँ पे कंपनियों को ये कहा गया है, क्योंकि देखिए आमतौर पे जो फ्रॉड होते हैं इसके अंतर्गत वो डायरेक्ट सेलर के तौर पे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कंपनियों को कहा गया है कि जितने सारे भी एजेंट उनके अंतर्गत काम करेंगे उनका एक प्रॉपर रिकॉर्ड कंपनी के पास होना चाहिए, उनका आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, ईमेल होना चाहिए, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन होना चाहिए। इसके अलावा कंपनियों को कहा गया है कि वो अपने गुड्स या फिर सर्विसेज को बढ़ा चढ़ा करके नहीं दिखाएं, उनका झूठा एडवर्टीजमेंट वो नहीं करे। जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट का कैरेक्टरिस्टिक्स होगा, जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट का फीचर होगा, सिर्फ उन्हीं को वो कंज्यूमर को बताएं। साथ ही में यहाँ पे ये भी कहा गया है कि कोई भी कंपनी जो है अपने आप को कंज्यूमर के तौर पे रिप्रेजेंट नहीं करेगी। ज़्यादातर क्या होता है, कोई एक पर्टिकुलर व्यक्ति आता है, वो ये नहीं कहता है कि वो इस कंपनी का एजेंट है, वो ये कहता है कि वो कंज्यूमर है, उसने इस प्रोडक्ट को, सर्विस को इस्तेमाल किया है और ये काफ़ी अच्छी है और आप भी इसे इस्तेमाल कर दीजिए। तो इस चीज़ को यहाँ पे करने से प्रोहिबिट किया गया है। इसके अलावा state government को यहाँ पे कहा गया है कि वो एक मैकेनिज्म सेट करे और उस मैकेनिज्म के तहत जितने सारे भी डायरेक्ट सेलर हैं, जितने सारे भी direct selling entities हैं, उनको monitor करें, उनके द्वारा जो भी एक्टिविटीज़ की जा रही है उनको supervise करें। तो I hope आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। आपको क्या लगता है कि ये सारे नियम से जो फेक डायरेक्ट सेलिंग कंपनियां हमारे देश में रन कर रही है उनके ऊपर प्रतिबंध लगेगा? हमें अपना ओपिनियन जरूर बताएं।